विश्व बाजारों में रुई के भाव में एक बार फिर से तेजी देखने को मिली है, जबकि घरेलू मंडियों में सब कपास की सप्लाई कम हो रही है। दरअसल अल नीनो मौसम चक्र के प्रकोप से कपास का उत्पादन प्रभावित हुआ है और कई देशों में इसकी अच्छी मांग बनी हुई है, जिससे निर्यात के नए नए सौदे हो रहे हैं। इन सभी कारणों के चलते घरेलू बाजारों में कपास का दाम बढ़ने लगा है और आगे भी इसमें तेज मजबूती का माहौल बरकरार रहने की संभावना है। जानकारों का कहना है कि यदि सरकार ने कुछ राहत उपायों के साथ हस्तक्षेप नहीं किया तो इस बार रुई का दाम नीचे आना मुश्किल होगा। दरअसल पिछले सप्ताह रुई का घरेलू भाव उछलकर बासठ हजार रुपये प्रति कैंडी पर पहुंच गया है, जो कि पिछले साल में तिरपन हजार आठ सौ साठ रुपये प्रति कैंडी पर था। वैसे देखा जाए तो पिछले साल की तुलना में उन्नीस फीसद भाव अधिक हो चुका है। दरअसल न्यूयॉर्क एक्सचेंज में रुई का वायदा मूल्य पिछले साल से अट्ठासी सेंट प्रति पौंड से बढ़कर गत सप्ताह 100 सेंट प्रति पौंड की सीमा को पार कर गया। कॉटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष का कहना है कि आईसी वायदा की तर्ज पर भारत में रुई के बाजार में तेजी मंदी का रुख बनता है। चूंकि न्यूयॉर्क में भाव ऊंचा हो गया है, इसलिए घरेलू बाजार में भी तेजी आ गई है। हालांकि उत्पादन में गिरावट आने जैसे स्थानीय कारक भी मौजूद हैं, मगर इसने अभी तक रुई की कीमतों को ज्यादा प्रभावित नहीं किया था। इसका कारण घरेलू और निर्यात मांग कमजोर रहना था, लेकिन अब वैश्विक बाजार में तेजी आने से घरेलू बाजार भी मजबूत होने लगे हैं। उधर एसोसिएशन ने 2023-24 के मार्केटिंग सीजन के दौरान कपास का घरेलू उत्पादन घटाकर दो सौ चौरानवे लाख गांठ पर सिमटने का अनुमान लगाया है, जो कि 2022-23 सीजन के उत्पादन 319 लाख गांठ से 25 लाख गांठ यानी कि 8 फीसद कम है और वहीं 2007-8 सीजन के बाद का सबसे निचला स्तर है। केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने अपने दूसरे अग्रिम अनुमान में कपास का उत्पादन 2022-23 के तीन सौ सैंतीस लाख गांठ से घटाकर 2023-24 में 323 लाख गांठ रह जाने की संभावना व्यक्त की है। ऐसे में बाजार जानकार मानकर चल रहे हैं कि कॉटन की कीमतों में फिलहाल तेजी बनी रह सकती है। Bureau report, market times TV.